Hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप लोग? आशा है बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं और आज हम बात करेंगे उत्तराखंड इतिहास से संबंधित विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न उत्तर और UKPSC के कंप्लीट नोट्स मैं आपको इस सीरीज़ में पढ़ाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आपके लिए पहला क्वेश्चन है, चमोली जिले के किस गांव से पाषाणकालीन शवाधान खोजे गए थे? तो ऑप्शन नंबर ए इसमें आपका सही आंसर है, मलारी गांव से पाषाणकालीन शवाधान खोजे गए थे। और चमोली ज़िले में है आपका मलारी गांव, जो कि तिब्बत से सटा हुआ एक क्षेत्र है। यहाँ साल 2002 में खुदाई कराई गई थी, जिसमें कि हमें मिले हैं नरकंकाल और आपका मिला है मिट्टी के बर्तन। आप इनको नोट कर सकते हैं यदि आप नोट्स बना रहे होंगे तो। मिट्टी के बर्तन और मिले हैं जानवरों के अंग, जानवरों के अंग और बाकी मिले हैं फाइव पॉइंट टू के जी का एक सोने का मुखावरण मिला है। और गढ़वाल विश्वविद्यालय के द्वारा सन 2002 में मलारी गांव के प्रागैतिहासिक पुरा पुरातत्व स्थल से यानी आर्कियोलॉजी की खुदाई कराई गई थी। बाकी हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कत्यूरी शासकों की राजभाषा थी। तो उनकी जो राजभाषा थी वो थी आपकी ऑप्शन नंबर सी, संस्कृत भाषा। कत्यूरी शासकों की संस्कृत राजभाषा थी। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन काल में अस्कोट राजधानी थी। तो यानी प्राचीन काल में अस्कोट किसकी राजधानी थी? तो वो थी आपके ऑप्शन नंबर सी, कत्यूरी वंश की राजधानी थी। और इसकी स्थापना की बात की जाए तो बारह सौ उनासी में इसकी स्थापना हुई थी, जो कि कत्यूरी राजवंश के वंशज अभयपाल ने की थी। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, अभयपाल ने इस राजधानी की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, मुंड तथा सबर नाम से जानी जाने वाली कुमाऊं की प्राचीन जाति कौन सी है? तो इसमें आपका है ऑप्शन नंबर डी सही आंसर, कौल जाति आपकी कह, कहेंगे हम कि मुंड तथा सबर नाम से जानी जाने वाली कुमाऊं की प्राचीन जाति है। और इसकी बात की जाए तो कौल जाति के जो अन्य नाम है वो है कौली और मुंड, पुनकर तथा दस्यु, और हैं कौल तथा शबर। अब इसकी जो भाषा है वो है मुंड तथा सबर। इनके धर्म की बात की जाए तो कौल जनजाति जो थी वो हिंदू धर्म को मानते थे और भगवान शिव की वे पूजा किया करते थे तथा जब भी उनके घरों में कोई कार्य होते थे तो वो वे लोग जागर भी लगाया करते थे। एंड कौल जनजाति की जो जानकारी के स्रोत हैं वो हैं मोहनजोदड़ो शिलालेख और एक पुस्तक है कौलीय काबिले का इतिहास, जिन जिसके लेखक हैं श्री बच्चू भाई पीताम्बर जी। तो हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कार्तिकेयपुर में अंतिम कत्यूरी शासक था, तो यानी कार्तिकेयपुर में जो अंतिम शासक था वो कौन था? तो ऑप्शन ए दे रखा है Narsingh Dev, option B Salivahan Dev, option C Nakul Dev और ऑप्शन डी ब्रह्मदेव। तो आपका इसमें सही आंसर है ब्रह्मदेव, आपका सही आंसर हो जाएगा। कत्यूरी राजवंश के मुख्य शासकों के अलावा जन स्तुतियों के अनुसार प्रीतम देव, धामदेव और अंतिम शासक आया ब्रह्मदेव की जानकारी हमें मिलती है। और ब्रह्मदेव को आप बीरम देव भी कह सकते हैं, जो कि उनका जो अन्य नाम था वो था बीरम देव। अब यह एक अत्याचारी शासक भी था, इसने कर में आवश्यकता से अधिक वृद्धि कर दी थी और तिलोत्तमा नाम की एक लड़की थी जिससे इस, इसने ज़बरदस्ती शादी की और राजवंश में अधर्म फैल गया तथा कत्यूरी राजवंश का अंत हो गया। अब अगला क्वेश्चन है, प्रागैतिहासिक स्थल लाखों उडियार किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी सुयाल नदी। प्रागैतिहासिक स्थल लाखों गुफा या लाखों उडियार सुयाल नदी के तट पर स्थित है, जो कि अल्मोड़ा जिले में है। पिछले टॉपिक में मैंने आपको लाखों गुफा के बारे में डिटेल से बताया है, तो आप वो वाली वीडियो भी दे सक, देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगी या आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, केदारखंड में ललितादित्य मुक्तापीड़ के आक्रमण की जानकारी मिलती है, यानी किस पुस्तक में मिलती है या ग्रंथ की आप बात करें तो ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही आंसर होगा, राजतरंगिणी। कल्हण द्वारा रचित एक संस्कृत ग्रंथ है राजतरंगिणी, और इसका जो शाब्दिक अर्थ है वो है राजाओं की नदी, राजाओं की नदी, राजाओं की नदी। और कहें तो राजा राजाओं का इतिहास या समय प्रवाह, राजतरंगिणी ग्रंथ में ललितादित्य मुक्तापीड़ के आक्रमण की जानकारी हमें मिलती है। अब आपका अगला क्वेश्चन है, किस पुराण में हरिद्वार का नाम मायापुरी मिलता है? तो इसमें आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, स्कंद पुराण। कहा जाता है कि महान राजा भगीरथ गंगा नदी को अपने पूर्वजों को मुक्ति प्रदान करने के लिए स्वर्ग से पृथ्वी तक लाए थे, इसीलिए इस जगह का नाम माँ माया देवी पड़ा। इसके बाद इस हरिद्वार को भी मायापुरी के नाम से जाना जाने लगा और ये स्थान देश की सात पुरियों में शामिल हो गया। माया देवी को हरिद्वार की अधिष्ठात्री देवी माना भी जाता है, जिसके, जिसका इतिहास ग्यारह शताब्दी से उपलब्ध है। अब अगला क्वेश्चन है, कटेहर का हिंदू राजा खड़क सिंह का महंतों के देश कुमाऊं भागने का उल्लेख मिलता है, तो वो मिलता है आपको ऑप्शन नंबर डी तारीख ए मुबारक शाही में। तो तारीख ए मुबारक शाही के जो ग्रंथ के जो लेखक थे वो थे याहिया बिन अहमद सरहिंदी, उनका नाम था। अब अगला क्वेश्चन है, कत्यूरी काल में तहसील स्तर की प्रशासनिक इकाई को कहते हैं, तो उसको कहते हैं करमांत। कत्यूरी काल में तहसील स्तर की जो प्रशासनिक इकाई होती है उसे करमांत कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, ह्वेनसांग द्वारा अपनी यात्रा वृत्तांत में वर्णित गोविषाण वर्तमान में है, यानी क्या है? तो आपका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर सी काशीपुर। कहा जाता है कि यहाँ चीनी यात्री ह्वेनसांग और फाह्यान आए थे। ह्वेनसांग ने 621 ईस्वी से 645 ईस्वी तक जब इस स्थान पर पहुंचा तो इसने भी इस स्थान का पूरा विवरण अपने वृत्तांत में दिया है। अब आपके लिए अगला क्वेश्चन है, कालिदास की किस रचना में हिमालय को औषधि प्रस्थ कहा गया है? तो इसमें ऑप्शन नंबर सी में लिखा है कुमार संभव। तो इसमें हमें कहा गया है कि कालिदास की जो रचना है कुमार संभव, उसमें लिखा गया है हिमालय को औषधि प्रस्थ। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब अगला क्वेश्चन है, चंपावत अबलेश्वर मंदिर से प्राप्त अभिलेख किस शासक से संबंधित है? तो वो है क्राचल देव। क्राचल देव एक शासक था जो कि चंपावत अबलेश्वर मंदिर से जो प्राप्त अभिलेख है उससे संबंधित है। सन 1223 ईस्वी के बालेश्वर मंदिर के ताम्रपत्र से ज्ञात हुआ है कि समकालीन नेपाल नरेश क्राचल देव ने कुमाऊं की राजधानी चंपावत के निकट अपने एक अलग राज्य का विस्तार कर लिया था। इसके बारे में बाकी ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो है नहीं। अब अगला क्वेश्चन है, अमोदभूति किस वंश का शासक था? तो अमोदभूति कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। अगला क्वेश्चन है, फड़का नौली एवं पेटसाल शैलाश्रय की खोज किसने की? तो फड़का नौली और पेटसाल जो कि शैलाश्रय थे उनकी खोज की थी option number B Yashodhar Mathpal ji ने। अगला क्वेश्चन है, कत्यूरी शासकों की कुल देवी किसके रूप में पूजी जाती है? तो वो पूजी जाती है option number D Nanda Devi के रूप में पूजी जाती है।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा पुरातात्विक स्थल गढ़वाल के तलहटी क्षेत्र पर स्थित है? तो वो है ऑप्शन नंबर बी मोरध्वज। अगला क्वेश्चन है, पांडुकेश्वर ताम्रपत्र किस भाषा में लिखित है? तो वो है ऑप्शन नंबर सी संस्कृत भाषा में। अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, कण्वाश्रम किस नदी के तट पर स्थित है? तो वो है मालिनी नदी के तट पर। इसके बारे में मैंने आपको डिटेल वीडियो बना रखी है, आपने देख लिया होगा। तो दोस्तों आज की क्लास हम यहीं पे समाप्त करते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और फर्स्ट कमेंट में WhatsApp GROUP का लिंक दे दूंगा। आशा है कि आप लोग व्हाट्सएप में जुड़ सकते हैं, फ्री नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तथा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching, stay connected, stay blessed, all the best your exam.